हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करती हूँ आपका मेरे छोटे से टेरेस पे। तो आज हम बात कर रहे हैं कि अब तो सही समय है 15 फरवरी से 15 मार्च तक का, जब टेम्परेचर बहुत ही आइडियल है बीज लगाने के लिए, कटिंग करने के लिए, कटिंग्स लगाने के लिए, खाद वगैरह डालने के लिए। तो दिन का जो टेम्परेचर होता है वो 20-22 और रात का जो है 15-16 होता है। और मार्च तक जो है टेम्परेचर दिन का जो है 33, 35, 38 होगा और रात का 24-25। तो ये जो टेम्परेचर है बहुत ही आइडियल टेम्परेचर है। तो इसी 15 फरवरी से 15 मार्च के बीच में हमें अपने सारे काम निपटा लेने हैं। तो बीज लगा ले, कटिंग लगा ले, रिपॉटिंग कर ले, खाद डाल लें। और फिर टेम्परेचर बढ़ने के बाद गोबर खाद से हमारे प्लांट्स को नुकसान भी हो सकता है, वो खाद देने का भी फिर जो है यही समय सबसे बढ़िया है। तो समय निकलने पर कोई काम करने का उतना फ़ायदा नहीं होता जितना सही समय पर किसी काम को करने से मिलता है। और ये बात जो है हर क्षेत्र में लागू होती है, गार्डनिंग में भी ये बात लागू होती है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम Proactively अपने समर गार्डनिंग को हम करेंगे तो हमें कम परेशान होना पड़ेगा। और अगर समर टेम्परेचर 40 डिग्री पार या उससे भी ज़्यादा होने लगेगा अब धीरे धीरे, तो हम उतना अच्छा जो है रिज़ल्ट नहीं पा सकेंगे। सही टेम्परेचर अभी 35-38 तक का ही है, फिर तो आधा आधा डिग्री जो है रोज़ बढ़ता रहेगा अप्रैल में, और टेरेस पर काम करना भी मुश्किल हो जाएगा। टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ ज़्यादा काम भी हम नहीं कर पाएंगे और हम बहुत जल्दी थकान महसूस करने लगेंगे और हम सोचते ही रह जाएंगे कि काश हमने सही समय पर अपना काम जैसे कि बीज लगाना, खाद देना, कटिंग करना सही समय पर कर लेते तो बहुत अच्छा होता। तो हमें सक्रिय रहना है, प्रोएक्टिव रहना है और अपना काम सही समय पर निपटाना है, वरना फिर हम सोचते रह जाएंगे और समय निकल जाएगा। इस प्रकार यदि हम काम करेंगे तो जो सब्ज़ी वगैरह हम लगाते हैं, जिनके पास बढ़िया जगह है, जो घर पर क्यारियाँ बनाकर गार्डनिंग करते हैं, तो सर्दियों की तरह ही गर्मियों में भी उनकी पैदावार जो है ना अच्छी आप पैदावार पा सकेंगे। तो इस वीडियो के ज़रिए मेरा एम उन गार्डनर्स को मोटिवेट करना है जो गार्डनिंग अब शुरू करने की सोच रहे हैं या शुरू करने जा रहे हैं। और बस इतना ही बताना चाहती हूँ कि सही समय पर यानी बाहर के दिनों में आपके पास सही समय है गर्मियों के गार्डन को तैयार करने का, जिससे हम पूरी गर्मियाँ और बरसात अपने गार्डन का लुत्फ़ उठा सकेंगे। देखिए, सर्दियों के गार्डन का तो बहुत थोड़ा सा समय होता है उसे एंजॉय करने का, लेकिन गर्मियों के गार्डन का समय काफ़ी लंबा होता है। तो देखिए, मेरा तो terracegarden बहुत छोटा सा ही है, ज़्यादा सब्जियां तो मैं नहीं लगा पाती हूँ, फिर भी मैंने कुछ बीज वगैरह लगाए हैं, जैसे कि भिंडी के बीज लगाए हैं जो मेरे पास पिछली बार के ही मैंने बचा के रखे थे, यानी भिंडी लगाई थी और उन्हीं में से मैंने सीड्स अपने तैयार किए थे। और कुछ खीरा और ककड़ी के भी थोड़े से बीज लगाए हैं मैंने, जो कि थोड़े-थोड़े अभी स्प्राउट हो रहे हैं, देख पा रहे हो तो आप, अभी चार पाँच दिन ही हुए हैं इनको, तो ये जल्दी ही स्प्राउट हो जाते हैं। तो इस तरह से, और फिर इनको पॉलिनेशन में मदद करने के लिए मैंने कुछ जो है फ्लावर्स के भी मैंने बीज लगाए हैं। तो इसमें मेरे खीरा और ककड़ी के कुछ मैंने बीज लगाए हैं, कप्स में लगाए हैं। तो जैसे ही इनकी बढ़िया सी रूट बनेगी मैं इनको ट्रांसफ़र कर दूँगी, तब तक मैं मिट्टी तैयार कर लूँगी। और ये है मेरे मॉर्निंग ग्लोरी के कुछ सीडलिंग और मैंने लगाए हैं कॉस्मोस के कुछ। ये तो मेरी सीडलिंग रेडी भी हो गई हैं। तो इनमें येलो कलर के बढ़िया से फ्लावर आते हैं। तो येलो कलर पे जो है भंवरे बहुत अच्छे से आते हैं तो वो पॉलिनेशन में मदद करते हैं। हाँ तो मैं कह रही थी बाहर के दिन तो अपने खुशनुमा टेम्परेचर की वजह से सभी मौसमों का राजा होता है। ये पंद्रह पंद्रह फरवरी से करीब पंद्रह मार्च तक या पूरा मार्च ही लगा ले, मार्च के एंड तक का होता है ये मौसम। हालाँकि अप्रैल में भी हम लगा सकते हैं, लेकिन उस वक्त तक गर्मी इतनी बढ़ जाती है और हम उतना अच्छी तरह से काम नहीं कर पाते जितना कि अब। तो अभी तो ऐसा मौसम है कि हम दोपहर हो, शाम हो, किसी भी वक्त टेरेस पर जाकर और कई घंटों तक हम लगातार बिना थके काम कर सकते हैं। तो हमें Proactively अपने टेरेस पर काम करना है, सही समय से काम करना है। तो मिलती हूँ किसी और वीडियो में।